Hello friends, आज हम बहुत ही एक अच्छी सी रेसिपी बनाने वाले हैं, जिसके लिए ले लिया है मैंने चार कटे हुए प्याज। मैंने इस तरह से लंबी साइज़ में प्याज को कट कर लिया है। एक कटी हुई मैंने हरी मिर्च डाल दी है इसमें। लगभग दो चम्मच हम यहाँ पे कटे हुई धनिया की पत्ती डाल देंगे। हाफ चम्मच हम यहाँ पे चाट मसाला डालेंगे। हाफ चम्मच डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च। हाफ चम्मच हम डाल देंगे यहाँ पे नमक और वन बाई फोर टीस्पून यहाँ पे हम डाल देंगे जीरा पाउडर। हाफ कप यहाँ पे मैंने लिया हुआ है राइस फ्लोर, जिसे हम बोलते हैं चावल का आटा। थोड़ा थोड़ा करके चावल का आटा इसमें हम डालेंगे और इस तरह से हम मिक्स करते जाएंगे। एक बार में सारा चावल का आटा आप मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा। तो इसी तरह मैं तीन से चार बैच में इसे डालूंगी थोड़ा थोड़ा करके और इस तरह से हाथों से हम इसे मसलते हुए मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सारा डाल दिया। अब ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो इस टाइम पे हम डाल देंगे लगभग एक चम्मच यहाँ पे मैं तेल डालूंगी। तेल को भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे पहले। तो काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। इस टाइम पे हम डालेंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने वन बाई फोर्थ कप पानी लिया हुआ है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे, एक बार में सारा पानी नहीं डालना। और इस तरह से मिक्स करते जाएंगे और एक डो जैसा हम बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से डो जैसा बन गया है। तो टोटल यहाँ पे वन बाई फोर्थ का पानी लगा है हमारा। और इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा सा डो बोल के जैसे ले लेंगे। साइज आप अपने अनुसार छोटी बड़ी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने कितनी छोटी साइज ली है। और हाथ की हथेली से इस तरह से हम प्रेस करते इसे टिक्की का शेप दे देंगे। और इसी तरह से जितने भी डो है ना, सभी से मैं छोटे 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 साइज में डो बोल ले लूँगी और इसी तरह से मैं टिक्की का शेप दे दूँगी। ये देखिए, रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ये देखिए मैंने सभी को टिक्की शेप दे दिया है। अब हम गैस के पास आ जाएंगे और यहाँ पे देखिए पहले से मैंने ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया था। गैस की फ्लेम को मीडियम लो फ्लेम में रखेंगे और इस तरह से हम इसे फ्राई करेंगे। बिल्कुल भी हाई फ्लेम मत रखिएगा वरना ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। और इसी तरह से लगभग तीन मिनट के अंदर में ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, काफ़ी क्रिस्पी हो जाएंगे और इसका कलर काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर का आ जाएगा। तब तक हमें इसे फ्राई करना है। और जब ये गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाएगा तब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे।
तो आप देख सकते हैं इसका बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है, लगभग तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसे मैं प्लेट में निकाल लूँगी। अब बाकी बचे हुए जितने भी टिक्की हैं सभी को मैं इसी तरह से तीन से चार बीच में फ्राई करके रख लूँगी। तो ये देखिए, ये बीच भी फ्राई हो चुका है। तो इस तरह से देखिए मैंने एक सॉस के साथ इसे सर्व किया है। तो ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ये देखिए मैं आपको अंदर से इसे तोड़ के दिखा रही हूँ कितनी ज़्यादा ये टेस्टी बनी है, काफ़ी चटपटी है, crispy है और खाने में बहुत अच्छी है। आप इसे snacks के रूप में खा सकते हैं, शाम को नाश्ते में आप इसे सर्व कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी सी रेसिपी है।
तो रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video.